अस्सलामुअलैकुम। आज मैं आपके साथ एक और बहुत मज़ेदार मीठे की रेसिपी शेयर कर रही हूँ। हमारे देसी मीठों से काफ़ी हटकर है ये, लेकिन ये बहुत मज़े का बनता है। बेसिक से इसके इंग्रेडिएंट्स हैं, बहुत सिंपल रेसिपी है, लेकिन बेहद मज़े की बनती है। तो चलिए हम शुरू करते हैं। इसके लिए सबसे पहले मैंने एक अवन ट्रे ली थी और इसको मैं मेल्टेड बटर यानी पिघले हुए मक्खन की मदद से ग्रीस कर लूँगी। ये करना बहुत ज़रूरी है। इसके बाद मैंने यहाँ पर फाइलो पेस्ट्री ली थी और ये मैंने ली है तकरीबन 400 ग्राम, एक पैकेट लिया था। और अब आपने इसको खोलना है और खोलने के बाद एक या दो आप इसको इकट्ठा करेंगे और इसके बाद आपने इसको यूँ आपस में फ़ोल्ड करना है जैसे आपको यहाँ पर नज़र आ रहा है। इस तरीके से एक या दो लेकर आप क्यों कर सकते हैं। ये देखिए, मैं दोबारा से आपको दिखा देती हूँ। इस तरीके से आपने इसको फ़ोल्ड करना है और ये फ़ोल्ड की हुई पेस्ट्रीज़ आपने यहाँ पर जो हमने डिश तैयार की थी उसके अंदर आपने इनको असेंबल करते जाना है। इस तरीके से थोड़ा सा आप साथ साथ इनको जोड़ के रख दीजिए और यूँ सारी की सारी मैंने इसके अंदर लगा दी हैं। इसके बाद आपने इसको 200 डिग्री सेंटीग्रेड पे प्री हीटेड अवन में 10 मिनट के लिए बेक करना है। जब तक ये बेक हो रहा है हम इसके कस्टर्ड की तैयारी करते हैं। दो कप मैंने यहाँ पर फुल फैट मिल्क लिया है। एक चाय का चम्मच या एक खाने का चम्मच तक आप ले सकते हैं वनीला शुगर। एक चौथाई कप आप डालेंगे इसमें चीनी। मैं चीनी थोड़ी कम डालती हूँ, आप इसको आधा कप तक बढ़ा सकते हैं या अपने टेस्ट के हिसाब से। अंडे आप लेंगे इसमें दो अदद और बस यही चीज़ें इसकी थी। आपने इसको अच्छी तरह से विस्क की मदद से मिक्स कर लेना है ताकि चीनी इसमें डिज़ोल्व हो जाए। ये देखिए इस तरीके से कस्टर्ड हमारा प्रिपेयर हो गया। इसके बाद मैंने डिश को अवन से निकाला है। इस तरह का इसको नज़र आना चाहिए। अब मैं इस पर डालूँगी पिघला हुआ मक्खन 200 ग्राम। सिंपल मैंने इसको पिघला लिया था पैन में डालकर और ये सारे का सारा आपने इसके ऊपर डाल देना है। बहुत बटरी फ्लेवर इसका आता है। अब आपने दोबारा से इसको अवन में डाल देना है 200 डिग्री सेंटीग्रेड पे मज़ीद 10 मिनट बेक होने के लिए। 10 मिनट के बाद मैंने इसको निकाल लिया है और कुछ ऐसा ये दिख रहा है, बिल्कुल ऐसा इसको होना चाहिए। अब इस स्टेज पर आपने इसमें फ़ौरन से ये जो हमने कस्टर्ड तैयार किया था ये आपने इसके ऊपर डाल देना है सारे का सारा। और ये डालने के बाद अगेन हम इसको बेक करेंगे 25 से 30 मिनट के लिए, जब तक ये गोल्डन हो जाए और अंदर से इसका कस्टर्ड भी पक जाए। जब तक ये बेक हो रहा है हम इसका शुगर सिरप बनाएंगे। चीनी मैंने ली है आधा कप, या आप अपने टेस्ट के हिसाब से ले सकते हैं। इसमें मैं डालूँगी डेढ़ कप पानी के।
साथ ही मैं इसमें डाल दूँगी एक खाने का चम्मच नींबू का रस और एक चौथाई चाय का चम्मच पिसी हुई हरी इलायची। आप साबित भी डाल सकते हैं, लेकिन मैंने आज पिसी हुई डाली है। अब आपने फ्लेम को ऑन कर देना है और इसको पकाना है जब तक कि चीनी इसमें डिज़ोल्व हो जाए और उसके बाद आपने इसको तकरीबन छः से सात मिनट के लिए पकाना है। हमने इसको पतला पतला सा नहीं रखना, बल्कि थोड़ा सा गाढ़ा होना चाहिए ये शुगर सिरप, जैसे आपको यहाँ पर नज़र आ रहा है। इसके बाद मैं इसमें डाल दूँगी एक चाय का चम्मच अर्के गुलाब और ये डालकर आप इसको मिक्स कीजिए, मज़ीद एक से दो मिनट के लिए पका लीजिए और आपने इसको साइड पर रख देना है ताकि ये नीम गर्म हो जाए। इसके बाद मैंने इसको मैं आधा घंटा के लिए बेक किया था और इसको मैंने निकाल लिया है। ज़बरदस्त सा ये तैयार हो चुका है। अब इस गर्मा गर्म जो हमने ये बेक किया है इसके ऊपर आपने नीम गर्म जो हमने तैयार किया था शुगर सिरप वो डालना है और आपने इसको गार्निश कर देना है पिस्ते के साथ। मैंने यूँ लंबाई के रुख काटे हुए हैं, आप बादाम भी इस्तेमाल कर सकते हैं। और यहाँ पर मेरे पास ड्राइड रोज़ पेटल्स थी, ये ऑप्शनल हैं, अगर हैं तो इस्तेमाल कर लीजिए। और ये डालकर आप इसको सर्व कीजिए। मैं काट कर दिखा देती हूँ आपको कि ये अंदर से कैसा दिखेगा। बहुत रिच क्रीमी फ्लेवर इस डेज़र्ट का आता है और आप देखिए कितना आसान है ये बनाने के लिए। ईद के लिए बेस्ट डेज़र्ट है। आप इसको गर्म भी सर्व कर सकते हैं, आप इसको ठंडा सर्व कर सकते हैं। अगर आपको ये रेसिपी अच्छी लगी है तो इसको लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए। मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलें वीडियो अपडेट्स के लिए। और एक नई रेसिपी तक के लिए अल्लाह हाफिज़।